हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वीकली Current Affairs. तो देखिए, आज संडे है और इस वीडियो में हम सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो इस वीक के हैं उनको कवर करने वाले हैं। तो आपको इस वीडियो में फिफ्थ अगस्त से लेकर के 11 अगस्त के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आपके लिए टॉप 90 क्वेश्चंस लिए हैं जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आपको पूरे वीडियो के एंड तक बने रहना है। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे आपके लिए सभी क्वेश्चंस सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। तो काफ़ी क्विक वीडियो रहेगा जहाँ पे हम टॉप मोस्ट 90 MCQs को कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपके पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन को देखिए, बांग्लादेश के पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना के अपने पद से इस्तीफा देने के बाद किसके द्वारा देश का अंतरिम सरकार का नेतृत्व किया जाएगा? तो यहाँ पे फ्रेंड्स, हाल ही में जो बांग्लादेश की पूर्व प्रधानमंत्री थी शेख हसीना, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है अपने पद से। तो अभी जो यहाँ पे अंतरिम सरकार बनी है इसका नेतृत्व करने वाले हैं मोहम्मद यूनुस। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे बात करते हैं। देखिए, बांग्लादेश के नोबेल पुरस्कार विजेता हैं मोहम्मद यूनुस, देश के ये अंतरिम सरकार का नेतृत्व करने वाले हैं। पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और छात्रों के नेतृत्व में उनके शासन के खिलाफ बड़े पैमाने पर विद्रोह के कारण इन्होंने देश को छोड़ दिया है। राइट, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगस्त 2024 में किसे 50 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक के लिए आवश्यक वजन पूरा ना कर पाने के कारण पेरिस ओलंपिक से अयोग्य घोषित कर दिया गया है? तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आवश्यक वजन पूरा ना कर पाने की वजह से पेरिस ओलंपिक से अयोग्य घोषित किया गया है विनेश फोगट को। Option number A right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, नीरज चोपड़ा ने पेरिस ओलंपिक 2024 में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा के फाइनल में 89.45 मीटर के सर्वश्रेष्ठ थ्रो के साथ कौन सा पदक जीता? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है। तो आपको बताना है कि नीरज चोपड़ा ने पेरिस ओलंपिक 2024 में यहाँ पे भाला फेंक में कौन सा पदक जीता है। यहाँ पे इन्होंने जीता है फ्रेंड्स रजत पदक। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। थोड़ा और डिटेल में यहाँ पे डिस्कस करते हैं जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको। तो देखिए, नीरज चोपड़ा ने पेरिस ओलंपिक की भाला फेंक स्पर्धा में 89.45 के साथ अपने सीजन के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के साथ रजत पदक को जीता है। ठीक है, इन्होंने यहाँ पे रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल हासिल किया। तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि गोल्ड मेडल किसने जीता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो स्वर्ण पदक है इसको पाकिस्तान के अरशद नदीम ने 92.97 मीटर के ओलंपिक में नए थ्रो रिकॉर्ड के साथ स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स आपका यहाँ पे, पेरिस ओलंपिक 2024 सेमीफाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय पुरुष शटलर कौन बने हैं? तो यहाँ पे पहले भारतीय पुरुष शटलर जिन्होंने जो यहाँ पे सेमीफाइनल में गए हैं पेरिस ओलंपिक के, ये हैं फ्रेंड्स लक्ष्य सेन। ठीक है, तो option number C right answer हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक ने किसे उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त करने को फिर से मंजूरी दे दी है? तो यहाँ पे Utkarsh small finance bank friends इसके एमडी और सीईओ बन गए हैं गोविंद सिंह। आपका अगला क्वेश्चन, चौदहवीं भारत वियतनाम रक्षा नीति वार्ता कहाँ आयोजित की गई है? तो इसका आयोजन किया गया है फ्रेंड्स नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, पेरिस ओलंपिक 2024 में भारतीय हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो फ्रेंड्स भारतीय हॉकी टीम की बात की जाए तो इन्होंने पेरिस ओलंपिक जो कि हाल ही में आयोजित किया गया था, इन्होंने यहाँ पे जीता है कांस्य पदक यानी कि ब्रॉन्ज मेडल। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो देखिए भारतीय हॉकी टीम ने पेरिस के यूएस डे माइन्योर स्टेडियम में तीसरे स्थान के मैच में स्पेन को दो एक से हराकर 2024 ओलंपिक में कांस्य पदक हासिल किया है। भारतीय हॉकी के इतिहास में यह लगभग 50 साल के बाद हुआ है जब भारतीय टीम ने लगातार दूसरे ओलंपिक में इस पदक को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगस्त 2024 में किसे ट्यूनीशिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें ट्यूनीशिया तो इसके जो नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं ये है कामेल मादौरी। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर है। बात करें ट्यूनीशिया की फ्रेंड्स तो ये एक देश है जो कि अफ्रीका में है, इसकी राजधानी है ट्यूनीस। साथ में यहाँ पे कौन सी मुद्रा यानी करेंसी यूज़ होती है तो यहाँ पे यूज़ होता है ट्यूनीशियन दिनार। और नेक्स्ट यहाँ पे राष्ट्रपति है कैस सईद। फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे और आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव रसायन के क्षेत्र में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए प्रथम विज्ञान रत्न पुरस्कार 2024 के लिए किसे चुना गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जैव रसायन इस क्षेत्र में अपने महत्वपूर्ण योगदान के लिए विज्ञान रत्न पुरस्कार के लिए यहाँ पे चुना गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा गोविंद राजन पद्मनाभन को। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर है। तो देखिए यहाँ पे आपको सभी क्वेश्चंस जो है ना काफ़ी एग्जाम ओरिएंटेड मिलेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपके लिए यहाँ पे लिए हुए हैं, तो आपको पूरा वीडियो एंड तक देख लेना है। सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीक के जो है यहाँ पे आपके कवर हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, विश्व के स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो देखिए इंग्लिश में है international day of world indigenous people 2024। ये दिन कब मनाया गया फ्रेंड्स? 2024 में इसको मनाया गया है 9 अगस्त को। Right answer option number C हो जाएगा। बात कर लेते हैं इस साल का थीम क्या दिया गया, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है theme exam point of view से। तो 2024 का थीम था स्वैच्छिक अलगाव और प्रारंभिक संपर्क में स्वदेशी लोगों के अधिकारों की रक्षा करना। इंग्लिश में बात करें तो देखिए protecting the rights of indigenous peoples in voluntary isolation and initial contact, ये इसका थीम दिया गया है।
फ्रेंड्स, हर साल जो है ये international day of world indigenous people जो है ना, ये मनाया जाता है 9 अगस्त को। और ये करता क्या है, देखिए, the day aims to raise awareness of rights and needs of indigenous population around the world. तो ठीक है, अराउंड द वर्ल्ड जितने भी इंडिजिनस पीपल हैं उनकी जो राइट्स हैं, उनकी जो नीड्स हैं, उसके लिए जागरूकता फैलाना, ये इस डे को मनाने का मेन उद्देश्य होता है। आई होप आपको ये पॉइंट क्लियर है। आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे देखिए बात करें कि कब शुरुआत हुआ इस दिन, दिन को मनाना कब से स्टार्ट किया गया। तो विश्व के स्वदेशी लोगों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस की शुरुआत 1994 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा की गई थी। तो ये जो दिन है ये मनाया जाता है फ्रेंड्स 1994 से, और इसकी शुरुआत किसने की थी? संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसको शुरुआत किया था, यानी कि United Nations General Assembly UNGA ने इसको शुरू किया था। ओके, नेक्स्ट अब बात कर लेते हैं कि ये इंडिजिनस पीपल होते क्या हैं, ठीक है, मतलब इनकी खासियत क्या है, यहाँ पे हम ये बात कर लेते हैं। तो स्वदेशी लोग किसी विशिष्ट क्षेत्र या देश के मूल निवासी जाति समूह हैं। उनकी अनूठी संस्कृतियाँ, परंपराएं, भाषाएं और मान्यताएं हैं जो उन्हें प्रमुख आबादी से अलग करती हैं। तो ये एक देखिए एथनिक ग्रुप्स होती हैं जो कि एक जगह पे, एक जगह, एक कंट्री में किसी भी जगह पे रहती हैं। इनकी जो कल्चर होती है, जो संस्कृतियाँ होती है, परंपराएं होती हैं, इनकी जो लैंग्वेज है, भाषा होती है, ये सब कुछ अलग होती है और यही इनको अलग बनाती है, ठीक है। तो ये होते हैं स्वदेशी लोग। आई होप आपको क्लियर है। और हर साल जो यहाँ पे विश्व के स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये मनाया जाता है 9 अगस्त को। ओके, चलिए फ्रेंड्स, आई होप आपको यहाँ पे सारे पॉइंट्स जो थे क्लियर थे। आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे आपका अगला क्वेश्चन आता है। अगला क्वेश्चन, नागासाकी दिवस कब मनाया गया है? तो फ्रेंड्स 2024 में नागासाकी दिवस मनाया गया है 9 अगस्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो किस रॉकेट से अपने पृथ्वी अवलोकन उपग्रह 08 को लॉन्च करेगा? तो इसको लॉन्च करने वाले हैं फ्रेंड्स SSLV D3 से। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए है। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगस्त 2024 में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री बुद्धदेव भट्टाचार्य का 80 वर्ष की आयु में निधन हो गया है? तो बुद्धदेव भट्टाचार्य फ्रेंड्स ये पूर्व मुख्यमंत्री हुआ करते थे पश्चिम बंगाल का, जिन्हें जिनका जो है यहाँ पे 80 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय नौसेना के युद्धपोत INS तबर ने किस देश की नौसेना के साथ समुद्री साझेदारी अभ्यास किया है? तो ये इन्होंने किया है फ्रेंड्स जर्मनी के साथ। आपका अगला क्वेश्चन, अगस्त 2024 में आरबीआई की मौद्रिक नीति समिति के ने लगातार नौवीं बार रेपो रेट को कितने प्रतिशत पर निर्धारित किया है? तो यहाँ पे फ्रेंड्स हाल ही में आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनी थी, इसने जो रेपो रेट है इसको नौवीं बार लगातार 6.5% पे ही रखा है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आपका अगला क्वेश्चन, किसे केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के तहत खादी और ग्रामोद्योग आयोग के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे केवीआईसी इसके सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है वात्सल्य सक्सेना को। केवीआईसी की बात करें, देखिए खादी और ग्रामोद्योग आयोग, इसकी स्थापना हुई है 1957 में, मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है और इस जो नोडल मंत्रालय है ये आता है अंडर एमएसएमई, ठीक है, माइक्रो लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय। आपका अगला क्वेश्चन, किसे कर्मचारी राज्य बीमा निगम ईएसआईसी का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है फ्रेंड्स। तो ईएसआईसी इसके महानिदेशक बन गए हैं Ashok Kumar Singh. Option number C is the right answer. Next देखिए, अगस्त 2024 में भारत और किस देश के बीच उदार शक्ति अभ्यास 2024 का आयोजन किया गया? तो उदार शक्ति अभ्यास इसका आयोजन किया गया है फ्रेंड्स भारत और मलेशिया के बीच में। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए, किसे पीएमओ में अतिरिक्त सचिव नियुक्त किया गया है? तो एडिशनल सेक्रेटरी पीएमओ में नियुक्त किया गया है अमित सिंह नेगी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो यहाँ पे नेशनल जैवलिन डे फ्रेंड्स इसको मनाया गया है 7 अगस्त को। नेक्स्ट बढ़ेंगे आगे और आपका अगला क्वेश्चन, किस देश ने मेगा सैटेलाइट तारामंडल जी सिक्सटी को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया है? तो यहाँ पे सक्सेसफुली लॉन्च किया गया है mega satellite constellation G sixty by China. तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के साथ अनुसंधान और सांस्कृतिक सहयोग के लिए मैत्री अनुदान की घोषणा किसने की है? तो ये घोषणा की गई है इनमें से ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। नेक्स्ट रहेगा, विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा 2024 की मेजबानी किसके द्वारा की जाएगी? तो यहाँ पे वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन स्टैंडर्डाइजेशन असेंबली इसको होस्ट किया जाने वाला है फ्रेंड्स इंडिया में। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारत सरकार ने पहली बार किस शाकानाशी सहिष्णु फसल की व्यावसायिक खेती की अनुमति दी है? तो इन्होंने अनुमति दी है यहाँ पे एच टी बासमती चावल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो है करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, भारतीय सेना ने कहाँ पर पर्वत प्रहार अभ्यास आयोजित किया है? तो पर्वत प्रहार अभ्यास इसको आयोजित किया गया था लद्दाख में। नेक्स्ट, किस देश ने दूसरी बार कावा महिला वॉलीबॉल नेश-, नेशंस लीग 2024 का खिताब जीता है? तो कावा वुमेन्स वॉलीबॉल नेशन लीग्स है ना, इसका खिताब जीता है भारत ने। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी ने चंडीगढ़ स्थित अपनी परिवहन बटालियन में किस देश द्वारा निर्मित शक्तिशाली कामाज टाइफून वाहन का सफलतापूर्वक प्रदर्शन और प्रशिक्षण किया है? तो ये किया गया है फ्रेंड्स रशिया के द्वारा जो बनाया गया इसकी परीक्षण।
Next, real estate consultancy Knight Frank द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत का कौन सा शहर आवास के लिए सबसे किफ़ायती भारतीय शहर है? तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक कंसल्टेंसी फर्म है जिसका नाम है नाइट फ्रैंक, इन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज़ की है। आपको बताना है कि भारत में ऐसा कौन सा शहर है जो आवास के लिए सबसे किफ़ायती है। तो ये हो जाता है फ्रेंड्स अहमदाबाद, गुजरात। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और आपका अगला क्वेश्चन देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको स्टार मार्क भी करिए। किस राज्य ने स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने के लिए व्यक्तियों के लिए दो बच्चे वाली नीति को ख़त्म किया है? तो यहाँ पे देखिए टू चाइल्ड पॉलिसी जो है इसको हटा दिया गया है। आपको बताना है किस स्टेट में इसको हटाया गया है, किस चीज़ के लिए, लोकल बॉडी इलेक्शंस के लिए। तो फ्रेंड्स इसको हटाया गया है आंध्र प्रदेश में। राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, इसको स्टार मार्क ज़रूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ेंगे और देखिए आपका अगला क्वेश्चन, रिमपैक 2024 एक्सरसाइज में भारत के किस जहाज ने नौसेना गनफायर सहायता प्रतियोगिता और रोडियो ट्रॉफी जीती है? तो आपको बताना है फ्रेंड्स भारत की ऐसी कौन सी जहाज है, शिप है, जिसने यहाँ पे नौसेना गनफायर सहायता प्रतियोगिता और रोडियो ट्रॉफी को जीता है। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स आईएनएस शिवालिक। तो ऑप्शन नंबर बी इसको टिक कर लीजिए, राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में। यह है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की जीके एंड Current Affairs की जो पीडीएफ्स हैं हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी। तो रिसेंटली फ्रेंड्स आपके लिए यहाँ पे जो जून का monthly current affairs का पीडीएफ है ना, ये लॉन्च किया गया है, जहाँ पे आपको 550 plus one liner and MCQ questions देखने को मिलेंगे, वो भी टॉपिक वाइज, राइट। और इसके अलावा अगर आपको लास्ट सिक्स मंथ्स का पीडीएफ चाहिए जहाँ पे आपको जैन से लेके जून के सारे 5000 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, तो ये eBOOK भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। इसके अलावा स्टैटिक जीके से देखिए Polity का 5000 प्लस वाला पीडीएफ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो इनमें से अगर आपको कोई भी eBOOK परचेज़ करना है आप हमारे वेबसाइट में जाके इन्हें परचेज़ कर सकते हैं। ओके, चलिए टॉपिक पे वापस आएंगे और आपके यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, हिरोशिमा दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो फ्रेंड्स हिरोशिमा दिवस इसको मनाया गया है 6 अगस्त को। Option number D right answer हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखिए, एथलेटिक्स में पुरुषों की 3000 मीटर स्टीपल चेज फाइनल के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो यहाँ पे पहले ऐसे भारतीय खिलाड़ी जिन्होंने क्वालिफाई किया है पुरुषों के 3000 मीटर स्टीपल चेज फाइनल में, फ्रेंड्स ये हैं अविनाश साबले। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो नेशनल हैंडलूम डे की बात की जा रही है फ्रेंड्स, इसको मनाया जाता है हर साल 7 अगस्त को। और 2024 की बात करें तो 2024 का थीम क्या दिया गया है? तो देखिए थीम है सतत भविष्य बुनना, वीविंग सस्टेनेबल फ्यूचर्स। ओके, नेक्स्ट, पीयूष गोयल द्वारा लॉन्च की गई Bharat at hundred envisioning tomorrow's economy power house पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स इस पुस्तक को जो है लिखा गया है के वी सुब्रमण्यम के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगस्त 2024 में केंद्र सरकार ने किस राज्य के आदि चुनचुनगिरी और चुन्ना चुल्लानूर को मोर अभ्यारण्य घोषित किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको आप स्टार मार्क कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आदि चुनचुनगिरी और चुल्लानूर ये दोनों बन गए हैं मोर अभ्यारण्य। आपको बताना है ये किस राज्य में हैं। तो ये है फ्रेंड्स केरला और कर्नाटका में। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ए एंड बी दोनों। आपका अगला क्वेश्चन, तैंतीसवें पेरिस ओलंपिक 2024 पर डाक विभाग द्वारा जारी स्मारक डाक टिकट में किन खेलों को दर्शाया गया है? तो यहाँ पे दर्शाया गया है फ्रेंड्स जावेलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक को, फील्ड हॉकी को, नौकायान यानी कि सेलिंग को, टेबल टेनिस को। तो उपयुक्त सभी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, अगस्त 2024 में पांचवी आसियान भारत वस्तु व्यापार समझौते संयुक्त समिति की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो फ्रेंड्स इसका आयोजन किया गया था जकार्ता इंडोनेशिया में। नेक्स्ट रहेगा तीसरे voice of the global south शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश के द्वारा की जाएगी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखिए third voice of the global south summit इसको आयोजित किया जाएगा फ्रेंड्स भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगस्त 2024 में भारतीय वायुसेना ने किस प्रकार की मिसाइल के उत्पादन की मंजूरी दी है? तो यहाँ पे इन्होंने मंजूरी दी है अस्त्र मार्क वन मिसाइल की यहाँ पे प्रोडक्शन की। नेक्स्ट, राष्ट्रीय महिला आयोग एनसीडब्ल्यू ने साइबर अपराधों से निपटने के लिए डिजिटल शक्ति केंद्र कहाँ शुरू किया है? तो इन्होंने इसको शुरू किया है नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन, अगस्त 2024 में भारत ने किस देश को अपना पहला जीआई टैग वाला अंजीर जूस निर्यात करके बड़ी सफलता हासिल की है? तो फ्रेंड्स ये हो जाएगा पोलैंड। ठीक है, इन्होंने पोलैंड को अपना जो जीआई टैग वाला अंजीर जूस है इसे इम्पोर्ट किया है, एक्सपोर्ट किया है। फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस नाम से अपना पहला एआई पावर डिजिटल स्वास्थ्य प्रमोटर प्रोटोटाइप लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स ये इसका नाम रखा है इन्होंने सारा। आपका अगला क्वेश्चन, अगस्त 2024 में किसे फिजी सरकार द्वारा दिए जाने वाला सर्वोच्च सम्मान companion of the order of Fiji से सम्मानित किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो friends companion of the order of the Fiji जो कि हाईएस्ट ऑनर है फिजी गवर्नमेंट का, ये दिया गया है हमारे प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगस्त 2024 में भारत के किस राज्य में 25 दलों के 1500 डमरू वादकों द्वारा भस्म आरती की धुन पर डमरू वादन कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है? तो फ्रेंड्स ये बनाया है उज्जैन मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट, कौन सा राज्य किसानों के सभी फसलों को एमएसपी पर खरीदने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? Again very very important question. तो फ्रेंड्स ऐसा राज्य जिसने किसानों के सभी फसलों को एमएसपी पर खरीदा है ये बन गया है हरियाणा।
नेक्स्ट, वर्ष 2024 में प्रथम बिम्स्टेक व्यापार शिखर सम्मेलन की मेजबानी कहाँ पर की जाएगी? तो इसकी मेजबानी की जाने वाली है नई दिल्ली में। फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन, भोटो जात्रा महोत्सव कहाँ मनाया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए फेस्टिवल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं आपके एग्जाम्स के लिए। तो भोटो जात्रा फेस्टिवल इसको मनाया गया है नेपाल में। आगे बढ़ेंगे, अगस्त 2024 में आपदा प्रबंधन बीमा लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? तो आपदा प्रबंधन बीमा लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है नागालैंड। नेक्स्ट, विश्व एलएनजी रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत का दूसरा सबसे बड़ा तरलीकृत प्राकृतिक गैस आपूर्तिकर्ता कौन सा देश बन गया है? तो यहाँ पे हाल ही में एक रिपोर्ट आई है जो कि है वर्ल्ड एलएनजी रिपोर्ट। आपको बताना है फ्रेंड्स, एलपीजी जो गैस है उसका सबसे सेकेंड लार्जेस्ट सप्लायर कंट्री कौन सा बन गया है? तो ये है friends United States. Top three countries की बात कर लेते हैं तो पहले आता है कतर, फिर आता है यूनाइटेड वही संयुक्त राज्य अमेरिका, साथ में संयुक्त अरब अमीरात। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन, अगस्त 2024 में केंद्र सरकार ने देखिए पचास हज़ार छः सौ पचपन करोड़ रुपए की लागत वाले कितने नेशनल हाई स्पीड रोड के सुझाव को मंजूरी दी है? तो यहाँ पे इन्होंने आठ ऐसे हाई स्पीड रोड की सुझावों की मंजूरी दी है। अगला क्वेश्चन, किस राज्य ने knowledge health innovation research city launch करने की घोषणा की है? करेक्ट आंसर है कर्नाटका। फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे, आपका अगला क्वेश्चन, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने तीन नए आपराधिक कानून के लिए ई साक्ष्य, न्याय सेतु, न्याय श्रुति और ई समन ऐप कहाँ लॉन्च किया है? तो इनको लॉन्च किया गया फ्रेंड्स चंडीगढ़ में। आपका अगला क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक ने किसे फिर से यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? तो यहाँ पे यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक इसके एमडी और सीईओ जो हैं ये बन गए हैं इंद्रजीत कैमोत्रा। फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र कमांड ने अट्ठारहवें सदस्य के रूप में किसे शामिल किया है? तो यहाँ पे यूएनसी में अट्ठारहवें सदस्य के रूप में शामिल किया गया है जर्मनी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे दक्षिण अफ्रीका की प्रमुख टी ट्वेंटी प्रतियोगिता एस ए ट्वेंटी लीग का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स ये एस ए ट्वेंटी लीग जो है इसके यहाँ पे एम्बेसडर बन गए हैं दिनेश कार्तिक। आपका अगला क्वेश्चन, किस राज्य को जीवन दान पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? तो जीवन दान पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है आंध्र प्रदेश को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो इंटरनेशनल ट्रैफिक लाइट डे ये मनाया गया है 5 अगस्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगस्त 2024 में किस देश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने लगातार 15 साल से सत्ता में रहने के बाद अचानक अपना इस्तीफा दे दिया है और देश छोड़ दिया है? तो ये फ्रेंड्स बांग्लादेश की पूर्व प्रधानमंत्री थी जिन्होंने इस्तीफा दिया और देश को छोड़ दिया है। चलिए आगे बढ़ेंगे, जुलाई 2024 में किसे सीमा सुरक्षा बल के अतिरिक्त महानिदेशक पद में नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पे एडिशनल डायरेक्टर जनरल बन गए हैं बीएसएफ के दलजीत सिंह चौधरी।
नेक्स्ट, वर्ष 2024 में अमेरिका के राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार बनने वाली पहली अश्वेत और पहली दक्षिण एशियाई महिला कौन बनी है? फ्रेंड्स, ये बन गई हैं Kamala Harris. Next question, Paris Olympic 2024 में टेनिस में पुरुष एकल स्पर्धा में अपना पहला स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको स्टार मार्क कर लीजिए। तो पेरिस ओलंपिक 2024 में टेनिस में पुरुष एकल स्पर्धा में अपना पहला स्वर्ण पदक जीतने वाले बन गए हैं नोवाक जोकोविक। चलिए आगे बढ़ेंगे और इसके साथ आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे पेरिस ओलंपिक 2024 के समापन समारोह के लिए भारत का ध्वजवाहक बनाया गया है? तो फ्रेंड्स, ये बन गई है मनु भाकर। अगला, अगस्त 2024 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू किस देश की यात्रा करने वाली पहली भारतीय राष्ट्रपति बनी है? तो यहाँ पे अगस्त में द्रौपदी मुर्मू जी पहली बार इन्होंने, ये पहली ऐसी राष्ट्रपति बन गई हैं जिन्होंने फिजी और तिमोर लेस्तो को, तिमोर लेस्ते को यहाँ पे विजिट किया है। तो ए एंड बी दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, किसे अमेरिकी कंपनी बोइंग के नए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए सीईओ और प्रेसिडेंट बोइंग कंपनी के बन गए हैं रॉबर्ट के केली। तो आपका अगला क्वेश्चन है, किस देश द्वारा 2024 में गोबी रेगिस्तान में विश्व का पहला थोरियम पिघला हुआ नमक परमाणु ऊर्जा स्टेशन शुरू किया जाएगा? राइट आंसर है फ्रेंड्स चीन। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हमास नेता इस्माइल हानिया के किस शोक पोस्ट के हटाने के बाद के जवाब में किस देश द्वारा सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम को ब्लॉक किया गया है? तो ये ब्लॉक किया गया है तुर्की में। फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, विश्व स्तनपान सप्ताह 2024 कब मनाया गया है? ये मनाया गया है 1 से लेकर 7 अगस्त के बीच में। देखिए इस साल का थीम दिया गया है अंतर को कम करना, सभी के लिए स्तनपान सहायता, यानी कि closing the gap, breast feeding support for all. आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए, Academy of Motion Picture Arts and Sciences के अध्यक्ष पद पर किसे चुना गया है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए AMPAS इसके जो प्रेसिडेंट हैं ये बन गई हैं जेनेट यांग। नेक्स्ट क्वेश्चन और आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जुलाई 2024 में भरतनाट्यम कलाकार यामिनी कृष्णमूर्ति का 84 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। इन्हें किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था? फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो का, ये इस साल आपकी कोई ना कोई एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाएगा। तो देखिए यामिनी कृष्णमूर्ति, इनका निधन हो गया है फ्रेंड्स, ये एक भरतनाट्यम कलाकार थी, तो इन्हें पद्म विभूषण से नवाजा गया था वर्ष 2016 में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ेंगे, 10वें राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 2024 के उपलक्ष्य में समर्पित एक पखवाड़े तक चलने वाली प्रदर्शनी विरासत का आयोजन कहाँ किया गया था? तो इसका आयोजन किया गया था नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, भारतीय टीम के किस पूर्व मुख्य कोच को यूको यूके में मानद फेलोशिप से सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये सम्मानित किया गया है रवि शास्त्री को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के नोआ लाइल्स ने 20 साल बाद 2024 पेरिस ओलंपिक में पुरुषों की 100 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक हासिल किया है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है यहाँ पे अमेरिका। आगे बढ़ेंगे, महिलाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना शुरू की है? तो यहाँ पे मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना इसको शुरू किया गया है झारखंड सरकार के द्वारा। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2024 में भारत ने गुजरात में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर विकसित करने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो फ्रेंड्स इन्होंने समझौता किया है यहाँ पे वियतनाम के साथ। अगला क्वेश्चन, विश्व व्यापार संगठन की विश्व व्यापार सांख्यिकी 2023 के अनुसार वैश्विक कृषि निर्यात में भारत का स्थान कौन सा है? तो फ्रेंड्स भारत आता है यहाँ पे आठवें स्थान पर। टॉप थ्री यहाँ पे देशों की बात कर लें तो देखिए पहले है यूरोपीय संघ, फिर अमेरिका और फिर ब्राज़ील। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2024 में किस देश ने देश की सड़कों से लाखों आवारा कुत्तों को हटाने के लिए नया कानून पेश किया है? तो फ्रेंड्स ये कानून पेश किया गया है तुर्की में। आपका अगला क्वेश्चन, भारत का पहला रात्रिकालीन स्ट्रीट रेसिंग इवेंट कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसको आयोजित किया जाने वाला है फ्रेंड्स चेन्नई, तमिलनाडु में। आपका अगला क्वेश्चन है, देखिए, structured assessment for analysis learning परीक्षण चक्र किसने प्रारंभ किया है? तो इसे यानी कि सफल, इसे स्टार्ट किया गया है फ्रेंड्स सीबीएसई के द्वारा। नेक्स्ट है, किस राज्य की विधानसभा ने राज्य में कौशल विश्वविद्यालय स्थापित करने के लिए विधेयक पारित किया है? तो ये यहाँ पे पारित किया गया है तेलंगाना में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चौदहवें भारतीय अंगदान दिवस यानी कि इंडियन ऑर्गन डोनेशन डे ये कब मनाया गया? फ्रेंड्स इसको मनाया गया है तीन अगस्त को। आगे बढ़ते हैं, कॉल ऑफ द गिर नामक पुस्तक किसने लिखी है? Very important, call of the Gir friends इस पुस्तक को लिखा गया है परिमल नाथवानी के द्वारा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखिएगा, वर्ष 2024 में सुप्रीम कोर्ट ने एससी और एसटी समुदायों के आरक्षण में उपवर्गीकरण करने की अनुमति देने के लिए अपने किस फैसले को रद्द किया है? तो फ्रेंड्स इन्होंने यहाँ पे रद्द किया है, देखिए ईवी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश राज्य 2004 वाले फैसले को। नेक्स्ट है, भारत ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए आगामी एक्सियम फोर मिशन के लिए किन दो अंतरिक्ष यात्रियों को शॉर्टलिस्ट किया है? तो इन्होंने यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया है शुभांशु शुक्ला और साथ में प्रशांत बालकृष्ण नायर को। तो ए और बी दोनों इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, कौन सा राज्य 8000 चाय जनजाति कलाकारों के साथ एक भव्य झुमुर नृत्य प्रदर्शन का आयोजन कर रहा है? तो इसका आयोजन किया जा रहा है असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए फ्रेंड्स आपका, सॉवरेन वेल्थ फंड इंस्टीट्यूट के अनुसार विश्व के सबसे अमीर केंद्रीय बैंकों की रैंकिंग में भारत का आरबीआई का स्थान क्या है? तो भारत का फ्रेंड्स जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है ये बारहवें स्थान पे आता है।
अगला क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों के लिए उपस्थिति पोर्टल लॉन्च किया है? तो इस उपस्थिति पोर्टल को लॉन्च किया गया है झारखंड सरकार के द्वारा। नेक्स्ट रहेगा, किस राज्य सरकार ने पाँच लाख रोजगार के अवसर उत्पन्न करने के लिए लॉजिस्टिक पॉलिसी 2024 को मंजूरी दी है? तो ये मंजूरी दी गई है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। फ्रेंड्स, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता दिवस मनाने के लिए 9 अगस्त से 15 अगस्त तक हर घर तिरंगा अभियान का कौन सा संस्करण आयोजित किया जाएगा? तो ये इसका तीसरा संस्करण है जिसका आयोजन हो रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये हो गया आपके top most all important questions weekly current affairs के। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे इस वीक से हमने आपको यहाँ पे कवर करा दिया है। तो अब आता है फ्रेंड्स आपका टेस्ट क्वेश्चन, जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। तो टेस्ट क्वेश्चन में जाने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बोलना चाहती हूँ, देखिए आपने देखा सारे क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे आपके लिए सेलेक्टेड लिए थे, मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए थे, राइट। तो अगर आपको हमारे वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर जो वीडियोज़ हैं हम आपके लिए लाते रहेंगे। चलिए अब आता है आपका टेस्ट क्वेश्चन, जिसका आंसर आप हमें कमेंट करके बताएं। आपका पहला टेस्ट क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा ने पेरिस ओलंपिक 2024 में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा के फाइनल में 89.45 मीटर के सर्वश्रेष्ठ थ्रो के साथ कौन सा पदक जीता है? ठीक है, इन्होंने कौन सा पदक जीता है ये आप हमें कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट आपका टेस्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगस्त 2024 में किसे फिजी सरकार द्वारा दिए जाने वाले सर्वोच्च सम्मान companion of the order of Fiji से सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये दोनों आपके टेस्ट क्वेश्चन हैं जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। इसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगी हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में। फ्रेंड्स ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की जीके एंड Current Affairs की जो पीडीएफ्स होती हैं हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी। तो देखिए आपके लिए हाल ही में जो जून का monthly current affairs का पीडीएफ है ये लॉन्च किया गया है, जहाँ पे आपको 550 plus one liner and MCQ questions दिखने को मिलेंगे, वो भी टॉपिक वाइज। ठीक है, सारे टॉपिक हिसाब से जो है यहाँ पे आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। साथ में आपको लास्ट सिक्स मंथ्स का जो Current Affairs का पीडीएफ है जहाँ पे आपको फाइव थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस मिलेंगे जनवरी से लेके जून के, तो ये भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और साथ में फ्रेंड्स आपको Polity का पीडीएफ ये भी यहाँ पे मिल जाएगा। तो अगर आपको इनमें से कोई भी eBOOK को परचेज़ करना है आप हमारे इस वेबसाइट को विजिट करके इन ई बुक्स को परचेज़ कर सकते हैं। ऑल राइट, तो साथ में फ्रेंड्स मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि देखिए अगर आपको जो भी वीडियोस हमारे चैनल में आ रही हैं इनसे रिलेटेड पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी जो भी वीडियोस अपलोड हो रही हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Current Affairs By Ravi. ठीक है, इसको ज्वाइन करके आप सारे पीडीएफ्स को यहाँ पे ले सकते हैं। इसके अलावा हमारी यहाँ पे वेब एप्लीकेशन है जो कि है रवि स्टडी स्टडी जीके के नाम से। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको हर दिन जो है फ्री टेस्ट देखने को मिलेगा, तो आप इसको भी यहाँ पे जाके सारे क्वेश्चंस जो है क्विजेस को सॉल्व कर सकते हैं। राइट, eBOOK की वेबसाइट मैंने आपको बता दी है, अगर आपको कोई भी eBOOK परचेज़ करना है आप हमारे वेबसाइट के थ्रू परचेज़ कर सकते हैं।
आई होप फ्रेंड्स आपको सब कुछ क्लियर है। तो ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और फ्रेंड्स ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and have a nice day.